हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज देखिए हमने ये बहुत ही प्यारी एक ड्रेस बनाई है और ये हमने तीन मीटर नेट से अम्ब्रेला स्लीव्स और अम्ब्रेला घेरदार ये बनाई है। तो आप देख सकती हैं कि कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है और इसमें कॉलर है, हाई नेक कॉलर है इसमें और सामने हमने फैंसी बटन लगाए हुए हैं और घेरा भी इसका काफ़ी ज़्यादा है। तो जिसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है। तो देखिए हमने ये तीन मीटर कपड़ा लिया है नेट का और तीन मीटर ही हमने इसके लिए सेंटून की लाइनिंग ली है। नेट हमारा थोड़ा मोटा है, ये मतलब पतला वाला नेट नहीं है। तो इसके लिए हमने ये जो चमकदार सेंटून की लाइनिंग आती है वो ली है। सबसे पहले जो हमारा लाइनिंग वाला कपड़ा है इसको हम ऐसे चार फोल्ड में बिछा लेंगे। मतलब चार फोल्ड में बिछाने के बाद ब्रेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें से कपड़ा कट कर लेंगे। तो ये देखिए, क्योंकि बैक फ्रंट दोनों मतलब आगे पीछे के दोनों हमारे पर्दे निकल जाएँगे, उसके लिए हमने कपड़े को चार तह में बिछा लिया है। टोटल हमने यहाँ से बारह इंच लिया है। यहाँ से एक्स्ट्रा को कट कर देंगे, तो एक्स्ट्रा हमने कट कर दिया है। अब हम यहाँ से अपना इस लेंथ देख लेते हैं। जैसे हमारी पंद्रह तैयार होगी, जिसमें हमने एक इंच मार्जिन लिया है, तो टोटल हमने सोलह इंच ली है। मार्जिन आप हमेशा लेके चलें और जो एक्स्ट्रा नीचे फैब्रिक दिख रहा है इसे हम बचा देंगे, कॉलर वगैरह में हमारा काम आ जाएगा। और कॉलर भी हम बिना बुकरम और बिना पेपर पेस्टिंग का ही बनाएँगे, तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अब जो बाकी का मेजरमेंट है वो कर लेते हैं। तो सबसे पहले लेंथ हमने कर ली है, अब तीरा ले लेते हैं। तीरा इसमें हम आठ इंच लेंगे क्योंकि हम इसमें कॉलर लगाएँगे, तो हमेशा कॉलर लगाएँ तो उसमें अगर आप थोड़े पतले हो तो साढ़े सात इंच तक ले लें। अब हमने सात इंच पे ही आर्म होल ले लिए हैं और अपनी छाती का चौथा हिस्सा और उसमें दो इंच का मार्जिन यानी कि एक्स्ट्रा, यहाँ से कमर का भी चौथा हिस्सा और उसमें दो इंच का मार्जिन, तो टोटल नीचे से दस इंच ऊपर से ग्यारह इंच। अब यहाँ से हमने बैक के लिए डेढ़ इंच पे गोलाई दी है और फ्रंट के लिए हम एक इंच पे देंगे। ये हम इसलिए देते हैं ताकि जब हमारी बगल वाली साइड को कपड़ा इकट्ठा हो जाता है, हम कोई कुर्ती ब्लाउज पहनते हैं तो वो नहीं इकट्ठा होता, वो कट जाता है। अब यहाँ से हम गले के लिए निशान लगाएँगे ढाई इंच पे और तीन इंच पे गले की चौड़ाई लेंगे, लंबाई लेंगे, चौड़ाई ढाई और लंबाई तीन, क्योंकि कॉलर में होगा। और हल्की सी इसमें हम राउंड शेप से थोड़ी सी मतलब वी शेप सी देंगे, ज़्यादा गोल नहीं देंगे। और ये सिर्फ हमें फ्रंट पार्ट में कट करनी है। तो हमने देखिए इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है। अब हम इन दोनों पीस को खोल के और इनका तीरा अलग कर लेते हैं। बैक फ्रंट पार्ट ये ध्यान रखें कि गला आप बैक पार्ट को अलग करके कट करें। अगर आपको ऐसे डाउट होता है तो आप अलग अलग पार्ट कट कर लें। तो बैक पार्ट को अलग हटा देंगे और फ्रंट पार्ट को हम सेम बराबर रख लेंगे। तो देखिए बराबर रख लिया है। बराबर रखने के बाद गले की और आर्म होल की कटिंग कर देंगे और बैक पार्ट में सिर्फ एक इंच का गला कटिंग करेंगे, वो भी अस्तर जोड़ने के बाद, वो अपना नेट जोड़ने के बाद। अब जैसे हमने ये पार्ट कट किए हैं, इन्हीं पार्टों को हम अपने नेट के ऊपर रख लेंगे और कटिंग कर देंगे।
नेट को भी हम चार तह में ही बिछा लेंगे। तो देखिए आर्म होल भी हमारे कटिंग हो गए हैं जो एक्स्ट्रा थे। अब हमारा जो नेट है इसको चार तह में हमने बिछा लिया है। अब हम क्या करेंगे कि जो एक्स्ट्रा नेट है उसको कट कर लेंगे और जितना हमें कपड़ा चाहिए हम उतना इसे फोल्ड करके और इसको रख के इसके ऊपर अस्तर को, और बिल्कुल ऐसे ही बैक पार्ट को रखना है आपको, क्योंकि अभी बैक पार्ट के गला कट नहीं हुआ है तो फिर फ्रंट पार्ट का गला हम बाद में कट कर लेंगे। तो इसको रख के आर्म होल और गला फ्रंट पार्ट में कट करना है। हम आपसे फिर से कह रहे हैं, ध्यान रखें इस चीज़ का। अब इसकी सेम कटिंग कर लेंगे जैसे ड्राफ्टिंग है। आर्म होल वाली साइड से कटिंग कर देंगे पहले हम। तो देखिए हमने आर्म होल वाली साइड से कटिंग कर दी है। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा है ये हमारे कॉलर में ही काम आ जाएगा, जैसे अभी हमारा अस्तर बचा था। अब हम क्या करेंगे कि इन दोनों पार्ट को भी हम सेम तरीके से अलग कर देंगे। बैक पार्ट को अलग कर देंगे और फ्रंट पार्ट के गले की और आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। और इसमें हमने अम्ब्रेला सीरीज बनाई है, उसका वीडियो हमने ऑलरेडी पहले से ही अपलोड किया हुआ है, आप हमारे चैनल पे देख सकती हैं, वरना हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो देखिए ये इस तरीके से बैक गला आ जाएगा हमारा। और अब ये फ्रंट रख लिया है हमने सेम तरीके से गले की और आर्म होल की कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। अब इसको उठा के सेम तरीके से बिल्कुल बराबर दो फोल्ड में ही है हमारा, ये ध्यान रखें आप, एकदम बराबर है। यहाँ से इसकी भी कटिंग हो गई है। और अब हम यहाँ से इसको अभी तो हम थोड़ा सा कट कर रहे हैं, आप अपने हिसाब से जैसे कि आप सात आठ इंच तक पहनती हैं तो अभी हम निशान लगा रहे हैं सिर्फ आठ इंच पे। और उसके बाद हम इसको पूरा ही ओपन कर देंगे जब हम सिलाई करेंगे। हम थोड़ा सा भी एक कट लगा रहे हैं इस तरीके से, लेकिन जब हम सिलाई करेंगे दोनों पार्ट हमारे ओपन होंगे और इसमें हम जो एक पट्टी लगा के ओवरलॉप करते हैं, ओवरलॉप करके उसके बाद हम इसको सिलेंगे। अब यहाँ से हम इसको इस तरीके से रख देंगे। ये देखिए, फिर से देखिए, दो फोल्ड में करके और एक कोना उठा के ऐसे तिकोना मिला देंगे, जैसे धोती सलवार के लिए मिलाते हैं। अब ये हमारा इस तरीके से हमने मिला दिया है। अब हम अपना टॉप पार्ट लेंगे और ये प्रिंटेड कपड़ा है तो इसमें चौक वगैरह किसी भी कलर का दिखाई नहीं दे रहा है। हमने खूब कोशिश की, ना ही वाइट, ना ही ग्रीन, ना ही पिंक, कोई चौक इस पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो हम क्या करेंगे कि अपने टॉप पार्ट को रख के और सेम कटिंग कर देंगे यहाँ से। ये देखिए, और जो इसकी लेंथ होगी वो टोटल हमारी चालीस इंच होगी टॉप पार्ट को लगा के। तो हम चालीस इंच का इसे बना के तैयार करेंगे, जिसमें हम अपना जो ये वाला पार्ट है नीचे वाला, इसको हम तीस इंच का लेंगे मार्जिन समेत। और हमारी जो ऊपर का टॉप पार्ट है वो भी हमारा तैयार होके पंद्रह इंच रहेगा, तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा होगा चालीस से। अब ये देखिए हमने कटिंग कर दी है। तो देखिए हमने इन दोनों पार्टों को ओपन कर लिया है। अब हम इसमें पट्टियाँ लगाएंगे जो हम ओवरलॉप करेंगे। तो हम सबसे पहले हमने अस्तर के साथ इसको नेट के साथ रखा है, तो इसकी चौड़ाई तीन इंच है।
तीन इंच करके हमने रखा इसको। और अब इसको तो हम ऐसे एक इंच बाहर की साइड से लेंगे और इसको हम अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे इन दोनों पट्टियों को। तो देखिए अब ये हम आपको दिखाते हैं, इसको तो हमने अंदर की साइड फोल्ड किया है और जो दूसरी है इसको हमने एक इंच बाहर निकाल के रखा है क्योंकि ये इसके ऊपर ऐसे ओवरलैप हो जाएगी। देखिए इस तरीके से आ जाएगी। और इसको हम करीबन छः या पाँच इंच छोड़ के और बाकी के वो हम एक सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर रख के, यहाँ से इतना छोड़ के और ऊपर एक सिलाई लगा देंगे हम। तो देखिए यहाँ से हमारा इतना ओपन है ये और बाकी के पे हमने सिलाई लगा दी। लास्ट में हम इसमें वो लगा देंगे बटन और छोटी-छोटी हमने दो प्लेटें भी डाल दी हैं। ये देखिए आधा आधा इंच की ये इसलिए डाली हैं ताकि फिटिंग बहुत अच्छी आती है प्लेटों से। अब हमारा जो नीचे का टॉप पार्ट था उसको हमने अस्तर को भी हमने सेम ऐसे ही कटिंग कर लिया था जैसे हमने अपने नेट को कटिंग किया था, और इसको इसके साथ रख के अब हम अटैच कर देंगे ऐसे पूरे में। तो देखिए हमने इसको इसके साथ अटैच कर दिया है। अब जो इसका बैक पार्ट था, जैसे हमने फ्रंट को तैयार किया है, बैक को भी हम ऐसे ही तैयार कर लिया है हमने, लेकिन उसकी जो गला है उसको हम आधा इंच का कटिंग करेंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट है, इसको हम ऐसे डबल फोल्ड करके रखेंगे और इसमें आधे इंच का गला कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने इसमें आधे इंच का गला कटिंग कर लिया है, आप देख सकती हैं। अब इन दोनों का हम तीरा जॉइंट करके और इसमें जो हमने स्लीव्स कट की हैं आर्महोल अम्ब्रेला में, उनको हम इसमें लगा के तैयार कर लेंगे। और जो नॉर्मल कुर्ती की तरह फिटिंग होती है ऐसे हम इसकी फिटिंग कर देंगे। तो यहाँ से हमने देखिए स्लीव्स भी लगा ली है और जो नॉर्मल तरह कुर्ती की तरह फिटिंग होती है वो भी हमने कुर्ती के मेजरमेंट से कर ली है। अब इस, इसका कॉलर लगाना है। कॉलर भी हम बिना बुकरम और बिना पेपर पेस्टिंग का ही लगाएंगे। सबसे पहले कॉलर को हम नाप लेंगे। तो देखिए हम कॉलर को नाप लेंगे अच्छे से। तो ये हम जो हमने अलग से एक इंच की पट्टी लगाई थी उसको हटा के नापेंगे हम, यानी कि उसको नहीं नापना है आपको, सिर्फ कॉलर कॉलर को ही नापना है। तो टोटल हमारा सोलह इंच का कॉलर बैठ रहा है। इसको हटा के हम इसको नहीं लेंगे, तो हम एक सीधी पट्टी ले लेंगे। ये पट्टी की जो चौड़ाई है वो हमने दो इंच के बराबर ली है, लेकिन हम इसको एक इंच का ही रखेंगे, बाकी की को हम अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे। अब हमें क्या करना है कि सीधी साइड को ऐसे रख के इसको और ऐसे पूरे में लगा के और फिर ऐसे इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से पूरे ही गले में हमको इसे लगा के तैयार करना है। तो देखिए हमने पूरे गले में इसको लगा लिया है। आप देख सकते हैं बिना बुकरम और बिना पेपर पेस्टिंग के भी बहुत अच्छा हमारा गला बैठा है। इसमें कोई भी फैंसी बटन लगा देंगे सामने। तो देखिए कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है, खूब घेरदार और एकदम फिटिंग में बनी है। हमें उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।